हेलो दोस्तों तो आजकल आपने रामायण के बारे में सुना होगा। रामायण आपने टीवी में भी देखी होगी, टीवी में काफ़ी प्रचलित है, अपने फ़ोन पर आपने देखी होगी, तो हर जगह रामायण ट्रेंडिंग पर चल रही है। आज हम इसी तरह की एक स्टोरी की बात करेंगे। कौन सी स्टोरी है? लाहौल स्पीति की रामायण की स्टोरी है। देखिए, लाहौल स्पीति की रामायण के बारे में हम जानेंगे तो आपको पता है हिमाचल प्रदेश का लाहौल स्पीति जो है, यहाँ पर भी अपनी ही एक अनोखी पहचान है। लाहौल स्पीति की अगर हम बात करें तो लाहौल स्पीति की रामायण के अनुसार ये माना जाता है कि सीता माता जो थी रावण की पुत्री थी पुत्री थी। ये लाहौल स्पीति की रामायण के अनुसार माना जाता है। बिल्कुल आपको जानकर थोड़ा सा आश्चर्य भी होगा कि इस तरह की बातें लाहौल की रामायण में हैं, परंतु यहाँ से जब नेट पर सर्च किया किया गया तो यहाँ से पता चला कि लाहौल स्पीति की जो रामायण है उसको कहीं पर लिखा नहीं गया है, उसको लाहौल में, लाहौल की किसी भी भाषा में लिखा नहीं गया। परंतु हाँ, यहाँ के लोग मानते हैं कि इस इस रामायण को जो है लिखा तो नहीं गया है, परंतु कथा के रूप में इसको ज़रूर सुनाया जाता है, ज़रूर इसका वाचन जो है वो कथा के रूप में किया जाता है कि सीता माता जो थी वो रामायण रा, रावण की जो थी वो बेटी थी। अब आपको पता है कि लाहौल स्पीति में एक प्रसिद्ध मंदिर है, मंदिर का नाम है त्रिलोकीनाथ मंदिर। इस मंदिर में बौद्ध धर्म के लोग भी पूजा करते हैं और शिव धर्म के और हिंदू धर्म के लोग भी पूजा करते हैं। तो हिंदू धर्म में भी ये मान्यता है, कुछ लोग जो है जो शिव की मूर्ति, जो भगवान शिव के रूप में मूर्ति को पूजते हैं और कुछ लोग माता सीता के रूप में उस मूर्ति को जो है वो पूजते हैं। अब यहाँ पर ये माना जाता है कि एक बार एक बार जो था एक ब्राह्मण थे और ब्राह्मण जो थे वो पूजा करते थे लक्ष्मी माता की। लक्ष्मी माता की पूजा करते थे, वो एक कलश जो थे वो पूजा का रखते थे। एक बार रावण ने क्या किया कि उस कलश को चुरा लिया। जैसे ही रावण ने ब्राह्मण का ध्यान कहीं दूसरी एक्टिविटीज़ में लगाकर उस कलश को वहाँ से ले गए और उन्होंने वहाँ पर जाकर अपनी पत्नी मंदोदरी को जो था वो कलश दे दिया और मंदोदरी के साथ उन्होंने कहा कि इस कलश को जो है वो संभाल कर रखना, इस कलश में जो है वो विष है। तो इस कलश में विष है ये उन्होंने कहा और इसे संभाल कर रखना। उसके बाद रा, रावण जो थे वो खुद तो तपस्या करने के लिए चले गए और कलश जो था वो मंदोदरी के पास दे दिया। मंदोदरी भी रावण की हरकतों से काफ़ी तंग आ चुकी थी और मंदोदरी ने जो था वो कलश में रखे विष को पीना चाहा। जहर था जो रावण ने बताया था कि भाई इसमें जहर है, हालांकि उसमें पूजा का सामान था, तो उसको पीना चाहा और उसको पीकर जो है वो मंदोदरी गर्भवती हो गई। गर्भवती हो गई और जब उसे इस बात का पता चला तो मंदोदरी इस बात को लेकर घबरा गई और उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो था जो गर्भ में पल रही एक जान थी उसको जो था वो धरती में दबा दिया। और उस धरती में दबाने के बाद वो जान जो थी वो किसको मिली? वो जान जो थी वो राजा जनक को मिली और कन्या के रूप में वो जीवित मिली जो मंदोदरी के द्वारा धरती में दबा दी गई थी। और राजा जनक को कन्या के रूप में मिली और इसी तरह से सीता माता जनक की पुत्री कहलाई। परंतु लाहौल के लोग मानते हैं कि सीता जो थी वो रावण रावण की पुत्री थी। तो ये एक स्टोरी है, डेली हंट करके एक साइट है, उसके थ्रू हम जा रहे हैं, उसके थ्रू ये सब लिखा गया था जो हमने थोड़ा बहुत पढ़ के आपको सुनाया। तो ये कहानी मान्यता है रामायण के बारे में जो कि लाहौल की रामायण है। इस तरह की बातें भी हिमाचल में प्रचलित हैं, इस तरह की बातें भी मानी जाती हैं। तो रामायण भी हर एक रीजन में अपना अलग अलग रूप लेकर मानी जाती है। तो ये हमने जाना रामायण के बारे में। तो ये एक कथा प्रचलित है जिसके बारे में कहीं पर लिखा नहीं गया है, परंतु फिर भी लोक कथाओं के रूप में लोगों को ये बातें सुनाई जाती हैं। धन्यवाद।